नमस्कार दोस्तों आप सभी को मैं बहुत बड़ी खबर बताने जा रहा हूं जो कि समर्शिंग और अकांसा दुवे का मामले में समर्शिंग गये ते जेल तो समर्शिंग को रिहाई मिल चुकी है और वो जेल से बाहर आ चुके हैं क्या है खबरे में सचाई आप लोगों को लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक बात बता दू कि नौ तारी को नौ मई को समर्शिंग का याचिका पर सुनवाई हुआ था जो उनके ओकिल के दर्स याचिका लगाया गया था कि समर्शिंग निर्दोस है तो इनको बेल दे दिजिए तो मामले में नौ तारी को में बहस हुआ बहस में क्या हुआ ओ आप लोगों को बताएंगे तो आप लोग वीडियो में लाट तक बने रहे हैं आप लोगों को पूरी जनकारी दी जाएगी और दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है आपको अगर इस वीडियो से कुछ आप लोगों को नौलेज मि लेकिन एक लाइक कर देंगे तो हम मोटिवेट होंगे कि हम ऐसे वीडियो और बनाते रहें तो आप लोगों को मैं बड़ी खबर बताने जा रहा हूं और बता देता हूं जोस्तों कि कोट में जैसे ही दोनों पक्च के इधर से आमने सामने जैसे सुनवाई हुआ तो उनका ओकिल का कहना था जो अकांचा दुबे का कि समर सिंग ही दोसी है और समर सिंग को कड़ी से कड़ी सजा दिया जाए उनका माता जी कहीं आप लोग बयान सोने होंगे कि उनका माता जी क्या बोली है बयान में तो आप लोगों को मैं बता दू कि जो समर सिंग का ओकिल ह उन्होंने इस बात को इग्नोर करते हुए बोला कि इनके पास कोई सबुत नहीं है कि समर्शिंग दोसी है और समर्शिंग निर्दोस है और समर्शिंग को बेल दे दिजिए बेल दे दिजिए जो कि यह कोई मामूली आदमी समर्शिंग है नहीं कोई से माने जाने भोजबूरी का सुपरेश्टार कलकार समर्शिंग जी है तो उनको आप छोड़ दे जिए और बेल दे दिजिए तो जजज का फैसला क्या आया दोस्तों आप लोग जानकर हैरान हो आप बताते हैं कि देखिए आपके पास ऐसा कोई ठोस सबूत नहीं है कि हम समर्शिंग को कड़ी से कड़ी सजा दे ऐसा करिए आप और सबूत जो है ओ लेके आईए और आगिला सुनवाई में आपका याचिका का सुनवाई होगा तो समर्शिंग को फाइनली दोस्तों उस पर पाल्टी साल्टी मनाते हैं जो खुशी का महोल है बले ही अकांसा दूबे का जो फैंस है वो बुरा भला कमेंट ना करें जो बात है वो रियल है तो आप अपने राय कमेंट बोक्स में जरूर देजिए कोई से वीडियो लगी वह भी लाइक करके आप बताईए और कमें सब्सक्राइब कर लेजिए तो थाइंक दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में मलदार टोपी के साथ तब तक के लिए जय हिंग जय भारत खुश रहिए मस्त रहिए दोस्तों यह वीडियो मैं बनाने का यही मेरा मफसद है कि आप लोगों को मैं कुश जनकारी द नहीं है तो मैं कैसे कोश्टी करूं बाकि आप अपनी राय जिरूर कमेंट में दीजिए